नमस्कार प्यारे बच्चों, आप सभी अच्छे होंगे, आप सभी के परिवार वाले भी सभी अच्छे होंगे। आप सभी के अच्छे स्वास्थ्य की शुभकामना के साथ अपन मैथ्स की पढ़ाई करते हैं और आपको जो भी सिखाया जा रहा है उसको ज़्यादा बार उसको प्रैक्टिस में लेते रहना है ताकि आपका रिवीजन होता रहे। Okay, thank you.
Exercise number 3.6, video number 24, page number 1। Okay, maths में जो अपना थर्ड लेसन है उसकी लास्ट एक्सरसाइज 3.6। जो एक्सरसाइज नंबर 3.7 है वो तुम्हारी एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट नहीं है और वो अपन को सिलेबस के अकॉर्डिंग उसको नहीं करना है। ओके, वैसे आप प्रैक्टिस के लिए उसको प्रैक्टिस में कर सकते हो, लेकिन परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण नहीं है। अभी देखिए क्वेश्चन नंबर 2 का फर्स्ट ये है वर्ड प्रॉब्लम, और उसको अपन पहले समीकरण बनाएंगे और समीकरण बनाने के बाद अपने पास जितने तीन रीत हैं उसमें से कोई सी भी एक रीत से अपन को हल करना है। देखिए यहाँ पर जो ऋतु है, प्रश्न आपके पास है किताब में, पहले आपको क्वेश्चन को 2 से 3 बार पढ़ना है, प्रश्न को समझना है, उसके बाद में इसको सॉल्यूशन करना है। अभी देखो प्रश्न में जो लिखा हुआ है उसके अकॉर्डिंग मैं इसको मान रहा हूँ। माना ऋतु की स्थिर पानी में गति x kilometre पर आवर है, ओके, एवं प्रवाह की गति y kilometre पर आवर है, ये अपन ने मान लिया। अभी देखो जब प्रवाह की दिशा में ऋतु जाएगी तो क्या होगा, ऋतु की चाल होगी प्लस प्रवाह की चाल, दोनों प्लस हो जाएगी क्योंकि दोनों एक ही दिशा में जा रहे हैं। विरुद्ध दिशा में जाएंगे तो ऋतु की चाल ज़्यादा है तो प्रवाह की चाल को माइनस करेंगे, अगर प्रवाह की चाल ज़्यादा है तो ऋतु की चाल को माइनस करेंगे। ओके, तो देखो इस प्रश्न को अपन सॉल्व कर रहे हैं। माना ऋतु की स्थिर पानी में गति x kilometre पर आवर है एवं प्रवाह की गति y kilometre per hour है। ओके, x kilometre प्रति घंटा एवं y kilometre प्रति घंटा। प्रवाह की दिशा में ऋतु की सापेक्ष गति कितनी होगी, प्रवाह की दिशा में प्लस हो जाएगा x plus Y kilometre प्रति आवर। प्रवाह की विरुद्ध दिशा में ऋतु की सापेक्ष गति कितनी हो जाएगी, x minus Y kilometre प्रति आवर। ओके, अभी देखिए ये तो अपन ने जो माना था, फिर इसकी क्या करा, सापेक्ष गति निकाला प्रवाह की दिशा में और प्रवाह की विरुद्ध दिशा में सापेक्ष गति। ओके, अभी देखो प्रश्न के अनुसार, प्रश्न में क्या लिखा हुआ है कि जब ऋतु प्रवाह की दिशा में जाती है तो 2 घंटे में वो 20 किलोमीटर की दूरी तय करती है। तो इसका समीकरण कैसे बनेगा देखो, प्रवाह की दिशा में ऋतु द्वारा दो घंटे में तय की गई दूरी कितना है, 20 किलोमीटर है। उसकी गति कितनी है, एक घंटे में वो कितना जा रही है, एक्स प्लस वाई किलोमीटर। दो घंटे में कितना जाएगा, दो into x plus y multiply हो जाएगा, और वो दूरी कितनी है, 20 किलोमीटर, प्रश्न में दिया हुआ है। Okay, two into x plus y equal to twenty. यहाँ से इक्वेशन देखो, x plus y equal to twenty, ये जो टू है वो कहाँ जाएगा, इसके बटे में। तो यहाँ से इक्वेशन क्या बनेगा, x plus y equal to ten, दो से बीस को कट करोगे तो कितना मिलेगा, दस। ओके, अभी देखो प्रवाह की विरुद्ध दिशा में सेम जैसा अपन ने प्रवाह की दिशा में किया था वैसा ही प्रवाह की विरुद्ध दिशा में। फर्क क्या क्या पड़ेगा, जो सापेक्ष गति यहाँ पे एक्स प्लस वाई थी वो क्या हो जाएगी, एक्स माइनस वाई। इसी प्रकार प्रवाह की विरुद्ध दिशा में ऋतु द्वारा दो घंटे में तय की गई दूरी कितना दिया हुआ है, चार किलोमीटर। ओके, तो यहाँ से इक्वेशन क्या बनेगा देखिए, टू इंटू प्रवाह की विरुद्ध दिशा में गति एक घंटे में एक्स माइनस वाई किलोमीटर जाती है तो दो घंटे में कितना जाएगा, two into x minus y kilometre equal to कितनी दूरी तय की, चार किलोमीटर। यहाँ से देखिए x minus y equal to ये फोर, ये टू का जाएगा इसके अपॉन में, x minus y equal to two से फोर को डिवाइड किया तो टू मिलेगा। ओके, ये मिला अपन को x minus y equal to two, equation number two. Okay, equation number one क्या थी, x plus y equal to ten. अभी देखो अपन को एक्स और वाई का मान ज्ञात करना है। यह है equation x plus y equal to ten, equation number one. Second है x minus y equal to two, equation number two. इन दोनों को अपने पास तीन रीत है, कौन सी, प्रतिस्थापन की रीत, विलोपन की रीत और वज्रगुणन। तीन रीत से कोई सी भी एक रीत अपन कर सकते हैं। जैसे अपन यहाँ पे सरल वही रहेगी, विलोपन की रीत क्यों, यहाँ पे देखिए y का सगुणक प्लस वन है, y का सगुणक माइनस वन है, अगर इन दोनों को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, y cut हो जाएगा और x बचेगा, तो y का विलुप्त हो जाएगा। अभी देखो विलोपन की रीत के लिए अपन क्या करेंगे, समीकरण एक और दो को, समीकरण एक एवं समीकरण दो को जोड़ने पर समीकरण एक लिखा x plus y equal to ten, equation number two लिखा x minus y equal to two, दोनों को जोड़ना है तो y माइनस वाई जीरो हो गया, मतलब कट हो गया। X plus x कितना हुआ two x, ten plus two कितना हुआ twelve, x equal to twelve, ये टू कहाँ जाएगा, इसके डिवाइड में जाएगा ट्वेल्व अपॉन टू, इसको टू से ट्वेल्व को डिवाइड करेंगे तो सिक्स मिलेगा, x equal to six. Okay, x अपन ने क्या माना था, ऋतु की स्थिर पानी में गति कितना माना था, एक्स माना था, एक्स किलोमीटर प्रति आवर, एक्स की वैल्यू सिक्स है, तो रितु की स्थिर पानी में गति कितना हो जाएगा, छः किलोमीटर प्रति घंटा। ये अपना एक आंसर हो गया। अभी क्या करना है, प्रवाह की गति अपन को ज्ञात करना है। एक्स का मान अपने पास दो इक्वेशन है, वन और टू, दो में से किसी भी एक इक्वेशन में एक्स का मान रखना है। ओके, देखिए यहाँ से एक्स इक्वल टू कितना मिला, सिक्स। एक्स का मान समीकरण एक में रखने पर इक्वेशन नंबर वन क्या है, x plus y equal to ten. Okay, x की वैल्यू सिक्स रखा, six plus y equal to ten, y equal to ten, six इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस का minus, y equal to ten minus six equal to four kilometre per hour. Okay, ये किसका वैल्यू है, वाई। वाई अपन ने क्या माना था, प्रवाह की गति, तो प्रवाह की गति कितनी होगी, फोर किलोमीटर पर आवर होगी। ओके, तो अपन को दोनों ज्ञात करना था, एक तो रितु की स्थिर पानी में गति ज्ञात करना था, तो रितु की स्थिर पानी में गति कितना मिला, सिक्स किलोमीटर पर आवर, और प्रवाह की गति ज्ञात करना था, प्रवाह की गति कितना मिला, फोर किलोमीटर पर आवर। ये अपना क्या हो जाएगा आंसर। Okay, thank you.